Student, welcome to Agri Power. और my dear student जो नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत ही शानदार कंटेंट के साथ आपको क्लास दी जाएगी और क्वेश्चंस दिए जाएंगे ना। आज का जो है क्वेश्चन सेशन है हमारा जैम और जैली, है ना। इसकी मैं थ्योरी भी बताऊंगा एंड में, English medium भी और हिंदी medium भी, दोनों की थ्योरी बताऊंगा, है ना। पहले क्वेश्चन फिर थ्योरी। अब बात करें ये क्वेश्चन इतना शानदार क्वेश्चन और ये पैटर्न जो है कहाँ से आया है, उसकी भी मैं थोड़े से आपको चर्चा बता देता हूँ। देखिए ये जो कंटेंट जो मैंने क्वेश्चंस लिए हैं वो इस बुक से लिए हैं। आ, सोनू कुमावत सर जो अभी वर्तमान में जो है सहायक कृषि अधिकारी हैं, उनके द्वारा वस्तुनिष्ठ बागवानी की एक ऑब्जेक्टिव हॉर्टिकल्चर हिंदी माध्यम के लिए निकाली गई है बुक, जो अभी अमेजोन पर भी उपलब्ध है। कोई भी विद्यार्थी लेना चाहे ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी सभी बुक स्टोर पर उपलब्ध है, तो आप वहाँ से ले सकते हो, ठीक है। और ऑनलाइन की लिंक मैं दे दूँगा, ठीक है। सोनू कुमावत सर की बुक से है, बहुत अच्छा जो है बुक लिखी गई है, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं। चलिए अब आप उन क्वेश्चंस पे देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। फर्स्ट क्वेश्चन जो है देखते हैं, जैम और जैली, इसकी थ्योरी भी बताऊंगा मैं। जैम जैली हेतु क्रमशः उपयुक्त फल है, आंसर आपने सोच लिया होगा। जैम और जैली ये बनाने के लिए सबसे उपयुक्त फल कौन सा है my dear student? देखो जैम बनाने के लिए तो सेब और जैली बनाने के लिए क्या है, अमरूद है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो पढ़ो आप अच्छे से, दो पढ़ लिया आपने। अब टीएसएस पूछा है ना, टोटल सोल्यूबल सॉलिड जो है इसमें आपसे पूछा गया है, तो इसका क्या आंसर आएगा भाई? रेफ्रेक्टोमीटर है ना। क्या है? टोटल घुलनशील ठोस किसके द्वारा? रेफ्रेक्टोमीटर के द्वारा, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आओ, क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोल रहे हैं कि जेली बनाने में उपयोग किए जाने वाले फलों में आवश्यक घटक होने चाहिए। देखो जेली जब बना रहे हो, जेली जब बना रहे हो तो आवश्यक घटक क्या होना चाहिए? तो देखो इसमें आ, आपके जो है पेक्टिन और अम्ल, ये दो आवश्यक घटक ये महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना। सब में जो है मोर करेक्ट क्या है, टेंशन मतलब बाद में मैं थ्योरी English medium और हिंदी medium भी पढ़ाऊंगा, नए हैं सब्सक्राइब कर देना। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि अंतिम पका बिंदु पर जेली, जेली का तापमान, देखो जेली का तापमान जो है एक सौ पाँच, एक सौ पाँच डिग्री सेल्सियस। अब जैसे बात करें इसको फ़ारेनहाइट में यदि लिखें तो दो सौ इक्कीस डिग्री फ़ारेनहाइट। ये देखो कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे ना। चलिए एंड पॉइंट जो होता है मैं बताऊंगा आगे, इसकी थ्योरी भी बताऊंगा आपको। क्वेश्चन नंबर फाइव, तैयार जैम और जेली में कुल टीएसएस की मात्रा। देखो जैम जेली ऐसे याद रखो, जैम जेली ज़्यादा कम, जैम जेली ज़्यादा कम। भाई आप कंफ्यूज हो जाते हो कभी जब कि अड़सठ केस में आएगा और पैंसठ केस में आएगा, तो ऐसे याद रखो जैम जेली ज़्यादा कम, जैम जेली ज़्यादा कम, ठीक है। तो आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। जेली बनाने हेतु पेक्टिन की मात्रा ज्ञात करते हैं। अब देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि जो पेक्टिन की मात्रा देखो एल्कोहल विधि से ज्ञात करते हैं और जेल मीटर से ज्ञात करते हैं। इसका मतलब इसका आंसर क्या जाएगा, एक और दो दोनों।
अगला है F A O F A O मतलब फूड प्रोडक्ट ऑर्डर 1955 जो है। अब ध्यान रखना, ये भी पूछा जा सकता है कि फूड प्रोडक्ट ऑर्डर कब पारित हुआ था ये, है ना, तो ये हुआ था 1955 में। के अनुसार जैम जेली में फल का अंश, अब इसमें फल का अंश का मतलब है फ्रूट जूस, आपसे पूछा है फ्रूट जूस, तो फ्रूट जूस कितना होना चाहिए भाई, पैंतालीस, फोर्टी फाइव होना चाहिए, ये याद रखें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ देखो एग्जाम में आया हुआ है और एग्जाम में एज it is इसमें पूछा भाई इन्वर्ट शुगर जो प्रतीप शर्करा है उसकी मात्रा पूछी है, वो भी किसमें पूछी है भाई, जैम में पूछी है। इसका आंसर क्या जाएगा, थ्री जाएगा। लेकिन थोड़ा सा इसमें जैसे कई बुकों की बात करें तो बुकें ये कहती हैं कि भाई चालीस प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए, जो इन्वर्ट शुगर है जैम में वो चालीस प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो थोड़ा सा इसको हालांकि एग्जाम में यही माना है, लेकिन कुछ बुक इसको चालीस तक मानती हैं, तो ये जैसे तीस से चालीस करो तो और ज़्यादा मोर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर नौ और दस, इनको देखो। पहले में क्या कर रहे हैं हम, पहले में जो है प्रोपेक्टिन से क्या बना रहे हैं, पेक्टिनिक एसिड, और दूसरे में हम क्या कर रहे हैं, पेक्टिनिक एसिड से क्या बना रहे हैं, पेक्टिक एसिड, ठीक है। अब इन दोनों में बदलने का एग्जाम जो एंजाइम है वो पूछा है, तो देखो इसका है प्रोटोपेक्टिनेज और इसका है पेक्टिक मिथाइल एस्ट्रेज, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है भाई। बुक अच्छी है, आप बुक ज़रूर ले लेना मार्केट में, जब भी आप कहीं जाओ और मार्केट से बुक ज़रूर परचेज करना भाई, है ना, ये वाली। चलिए वीपिन जेली, अब देखो ये कितना ज़बरदस्त क्वेश्चन है, बहुत शानदार। अब ये क्वेश्चन देखो सिनरेसिस के बोल के भी आ सकता है और विपिन जेली भी बोल के आ सकता है, मतलब और कोई एग्जामिनर दोनों में से कोई सा भी दे सकता है। तो ध्यान रखना सिनरेसिस का मतलब भी क्या है, विपिन जेली मतलब जेली का रोना। अब देखो इसका एक सिंपल सा ट्रिक बताता हूँ। बच्चा जेली का रोना, रोना का मतलब है आंखों में आंसू। तो देखो आंखों में आंसू कब आते हैं, जब आपने कभी खट्टा नींबू खाया, खटास, यानी कि ज़्यादा खटास होगी, खटास क्या होगी, ज़्यादा खटास मतलब क्या होता है, अम्ल, यानी कि ज़्यादा अम्ल होगा तो आप देखो एकदम आंखों में एकदम आंसू से आ जाते हैं। या फिर एक बच्चा क्यों रोता है, बच्चे को जब मीठा चीनी नहीं मिलती है तब रोता है, ठीक है। तो इसमें से कोई दो ऑप्शन में से कोई एक होना चाहिए। अब देखो यहाँ पर क्या है, ये रहा खटास जो है ये उच्च अम्ल, ये रहा आंसर इसका दो आ जाएगा, है ना। इसमें जो है और शर्करा की कमी, एक ऑप्शन यदि ये नहीं हो तो ऐसा हो सकता है कि शर्करा की कमी, ठीक है, ये दोनों ऑप्शन में से कोई एक हो सकता है सिंड्रेसिस, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह को देखो, जैम का मुख्य भाग है, तो देखो जो फल का गुदा होता है यानी कि जो फ्रूट पल्प होता है वो इसका मुख्य भाग होता है। अब क्वेश्चन नंबर जो है थर्टीन को अच्छे से आप पढ़ो, रीड करो।
अच्छे से आप रीड करो कि इसमें कहा है कि भाई जेली बनाने का जो अंतिम बिंदु है उसके बारे में सत्य कथन आपको बताना है। पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, जेली बनाने के लिए कुल घुलनशील ठोस पैंसठ प्रतिशत होना चाहिए, सही है भाई, सिक्सटी फाइव परसेंट होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। एंड बिंदु 105 या 219 से 221 डिग्री फ़ारेनहाइट होना चाहिए, ये भी सही है। तैयार जेली का वजन मिलाई गई चीनी की मात्रा का डेढ़ गुना होना चाहिए, ये भी सही है। अगला है सीट या फ्लैंक टेस्ट तैयार जेली का पता लगाने के लिए, जो तैयार जेली है उसका पता लगाने के लिए यानी कि एंड पॉइंट को ज्ञात करने के लिए सीट और फ्लैट टेस्ट किया जाता है, ये भी सही है। अगला क्वेश्चन, तैयार जेली में फल का भाग कम से कम तीस प्रतिशत होना चाहिए, क्या तीस प्रतिशत होना चाहिए? नहीं, ये गलत है, क्योंकि देखो ये होता है आपके फोर्टी फाइव परसेंट है ना, ध्यान रखें। तो इसका मतलब इसका आंसर क्या जाएगा, थर्ड। बहुत ही शानदार ज़बरदस्त क्वेश्चन है सर की बुक के, है ना, ज़रूर परचेज करें। आ, जेली में पेक्टिन की मात्रा पाई जाती है। अब देखो जेली में जो पेक्टिन की मात्रा वो कितनी पाई जाती है, एक प्रतिशत पाई जाती है। जैम में अम्लता, अब देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन है, जैम में अम्लता पूछी है, अम्लता कितनी, ये जीरो पॉइंट फाइव से जीरो पॉइंट छः और जीरो पॉइंट पचहत्तर से ये आपके जेली में पाई जाती है। किस में पाई जाती है, जेली में पाई जाती है, ठीक है। तो ये फिफ्टीन क्वेश्चन है जो हमने अभी किए। अब इसके अलावा अब इसकी जैम और जेली की जो थ्योरी है वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, थोड़ा सा आप पढ़ें, इसको देखते हैं अपन। सबसे पहला है जैम के बारे में हम देखते हैं। जैम का जो टी एस एस होता है सिक्सटी एट कह दो या सिक्सटी, मतलब सिक्सटी एट कह दो या कुछ भी सिक्सटी एट पॉइंट फाइव कह दो, एक ही बात है। अम्लता एसिडिटी जीरो पॉइंट फाइव से जीरो पॉइंट छः होती है। इन्वर्ट शुगर यानी कि प्रति शर्करा चालीस प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जैम बनाने के लिए सबसे अच्छा जो फल होता है वो एप्पल होता है। जैम के लिए जो फल जूस, फ्रूट जूस जो है पैंतालीस प्रतिशत इसमें मिलाते हैं। अगला देखते हैं, देखो टू द पॉइंट जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बता रहा हूँ ना, ऐसे समझाने के हिसाब से नहीं बता रहा हूँ, बाकी आप समझदार, आप खुद ही बहुत ज़्यादा हो, ज़रूरत ही नहीं है, है ना। <laughs> जजिन एंड पॉइंट जैम, इसके लिए देखो सीट और फ्लैंट टेस्ट किया जाता है, टेम्परेचर टेस्ट भी किया जाता है। और जब आपकी जेली बनी है तो इसका मतलब उसका टी एस एस कितना होगा, रेफ्रेक्टोमीटर से आप ज्ञात कर लो और टेम्परेचर ज्ञात कर लो, इसका मतलब आपकी जेली तैयार है। कुछ जेली में जो है प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कि क्रिस्टलाइजेशन की, सॉरी जैम में, jam jam cane sugar less than जब तीस प्रतिशत से कम हो जाती है तब क्रिस्टलाइजेशन आ जाता है, क्रिस्टल के तौर पे बन जाती है। यदि आपकी गमी है, स्टिकी है, एकदम चिपचिपी है, तब इसका मतलब उसमें चीनी की मात्रा high T S S, high T S S का क्या मतलब है, चीनी की मात्रा भाई, हाई टी एस एस यानी कि रेफ्रेक्टोमीटर टी एस एस से मतलब क्या है, चीनी की मात्रा की तो एक मापन है, टोटल सॉल्यूबल सॉलिड, ठीक है। फिर premature setting of jam is due to, यदि प्री मैच्योर सेटिंग हो रही है इसका मतलब जो है प्रॉपर वे में मैच्योर नहीं हुआ है जैम, तो क्या वजह हो सकती है? या तो आप चीनी की कमी है या पेक्टिन की बहुत ज़्यादा मात्रा है। तो ये आपके जैम के बारे में अच्छे इंपॉर्टेंट लाइन हो गई। जेली के बारे में बताएँ। अच्छा, जैम पारदर्शी होती है, है ना, और ये आपकी सेमी सॉलिड होती है थोड़ा सा, है ना। जेली में जो है शुगर कितनी, पैंसठ प्रतिशत, एसिडिटी कितनी, पैंसठ जो है पॉइंट पचहत्तर से एक प्रतिशत, पेक्टिन की मात्रा, अब देखो इसमें पेक्टिन की मात्रा जीरो पॉइंट वन तक होती है ना, सॉरी जीरो पॉइंट वन नहीं, वन तक होती है, वन परसेंट तक, है ना, ये ध्यान रखना पेक्टिन की मात्रा। फ्रूट जूस की बात करें तो ये देखो फोर्टी फाइव परसेंट होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है जेली के लिए, वो है पेक्टिन। गुआवा हाई पेक्टिन, देखो गुआवा में क्या है, गुआवा अमरूद जो होता है उसमें बहुत ज़्यादा पेक्टिन होती है, तो इसलिए most suitable for pectin preparation. अच्छा, एक क्वेश्चन ये बहुत अच्छा बन सकता है कि जो जेली है, जेली के लिए जो पीएच है, सबसे अच्छी पीएच कितनी होती है जेली की, तीन पॉइंट पाँच है ना। तीन, आपसे कोई पूछ ले कि भाई सबसे अच्छी जेली की पीएच बताओ आप, तीन पॉइंट पाँच होती है। अच्छा, जेली के लिए जो एसिड है, अब ऑप्शन आ जाए आपके, बहुत सारे ऑप्शन आ जाए, सिट्रिक एसिड है, मैलिक एसिड है, ऑक्जेलिक एसिड है, तब आपको रिकमेंड करना है कि भाई एसिड बताओ जेली के लिए, तो आपको सिट्रिक एसिड मानना है। कौन सा मानना है, सिट्रिक एसिड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो अगला है डिटर्मिनेशन ऑफ पेक्टिन कंटेंट। अब देखो पेक्टिन का परीक्षण करना है तो एल्कोहल टेस्ट और आपके जेल मीटर है ना, हिंदी हिंदी माध्यम में भी बताऊंगा मैं, निश्चिंत रहें। अगला है firmness of fruit due to the calcium pectin pectate जो है एक आ, मतलब अजीब से हो जाते हैं कैल्शियम पेक्टेट की आ, जो है कारण जो है। फिर देखो सिंड्रेसिस, सिंड्रेसिस को कहते हैं weeping jelly due to the excessive acid. भाई बहुत ज़्यादा जब खटास है, जैसे आपके नींबू वाला मैंने एग्जांपल दिया था, और कम चीनी है, तब जो है ये सिंड्रेसिस होती है। फिर उसके बाद आ जाओ failure of to set jelly due to the lack of pectin. यदि पेक्टिन की बहुत कम मात्रा है तो आपकी जेली सेट नहीं होगी, प्रॉपर वे में नहीं बनेगी। और यदि पेक्टिन की बहुत ज़्यादा मात्रा है तो आपकी जेली कैसी हो जाएगी भाई साहब, टफ हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपके जैम जेली के बारे में हो गया। टेलीग्राम चैनल आप Agri Power इंस्टीट्यूट का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें और वहाँ पर आपको मिल जाएगा। बाकी मेरे नंबर से आप संपर्क कर सकते हैं। चलिए अब हिंदी माध्यम वालों के लिए थोड़ा सा देख लेते हैं। जैम और जेली में जो है अंतर देख लेते हैं। जैम क्या है, फलों के गूदों को चीनी व खटास के साथ पकाकर तैयार किया गया, सॉरी अपारदर्शी, मैंने आपको शायद पहले पारदर्शी बताया था, जैम को नहीं, जैम अपारदर्शी होता है, यानी कि आपका नॉन ट्रांसपेरेंट आप कह सकते हो, ठीक है, और शुद्ध ठोस होता है। जेली की बात करें तो आपके जेली जो है अर्ध जो है ठोस पारदर्शी होती है, है ना।
इसमें पेक्टिन कोई महत्वपूर्ण नहीं होता है जैम में, और यहाँ पर जो है पेक्टिन की मात्रा वन प्रतिशत होती है। जैम का टीएसएस जो है अड़सठ होता है, तो जेली का कितना होता है, पैंसठ होता है। पीएच मैंने बताई दी थी, यहाँ थोड़ा सा पीएच को जो है थ्री पॉइंट टू कर लेना तो बेस्ट रहेगा, थ्री पॉइंट टू है ना, सबसे बेस्ट रहती है। तापमान दोनों का लगभग सेम रहता है। अम्लता की बात करें तो देखो जैम में ज़ीरो पॉइंट फाइव से ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट अम्लता होनी चाहिए और जेली में जो है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव से ज़ीरो पॉइंट वन प्रतिशत होनी चाहिए। फल का भाग इसमें जो है फोर्टी फाइव परसेंट और इधर भी फोर्टी फाइव। पेक्टिन की कोई आवश्यकता नहीं हो भी तो और नहीं भी, लेकिन यहाँ पर पेक्टिन ज़रूरी है। जैम बनाने के लिए सबसे अच्छा फल क्या है, सेब है, और इसका क्या है, अमरूद है। ठीक है, चलिए पेक्टिन, पेक्टिन परीक्षण के लिए एल्कोहल टेस्ट किया जाता है और जेल मीटर किया जाता है। ठीक है, बाकी चीनी की मात्रा और ये जो है आप देख सकते हो कि भाई जेल मीटर का यदि पाठ्यांक जो है वन पॉइंट टू फाइव है, इसका मतलब बहुत अच्छी जो है जेली है, इस प्रकार से जो है दिया गया है। फिर उसके बाद जो है थोड़ा सा और देख लेते हैं। जेल थर्मामीटर, जेली का अंतिम बिंदु ज्ञात करने के लिए जेल थर्मामीटर का काम में लेते हैं। सीट टेस्ट, जेली का अंतिम बिंदु ज्ञात करने के लिए ये भी सीट टेस्ट। रेफ्रैक्टोमीटर, ये भी जेली का अंतिम बिंदु ज्ञात करता है। तीनों। जेल थर्मामीटर तापमान को मापता है। सीट टेस्ट जो ये टेस्ट करते हैं जिसमें से पूरा एक साथ गिर रहा है कि नहीं गिर रहा है ना, एक सीट के फॉर्म में गिरना चाहिए जेली जब हम गिरते हैं, है ना। और रेफ्रैक्टोमीटर मतलब चीनी की मात्रा, जैसे कि जेली के लिए चीनी भाई कितना होना चाहिए, पैंसठ। इसी प्रकार से जेली निर्माण की कठिनाइयाँ मैं बता चुका हूँ। जेली का ना जमना, जेली का रोना, है ना, ये आप पढ़ लेना वीडियो पॉज करके, या आप पूरा जो है वीडियो पॉज करें और इन तीनों को आप पढ़ें। ओके my dear student, और हमारा जो चैनल है उसको आप सब्सक्राइब करो। आपको क्या चाहिए वो आप मुझे बताएं और मैं आपको जो है ज़रूर कुछ ना कुछ अच्छे क्वेश्चंस आपके लिए लेके आऊँगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ज़रूर और शेयर ज़रूर करें। आपके सपोर्ट और प्यार के लिए मैं Pushpendra Choudhary आपका तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। Thank you so much my dear student, thank you so much.